Good evening. Hydrolysis बेटा हम पढ़ रहे थे और लास्ट क्लास में हमने इसका इंट्रोडक्शन देख लिया था और hydrolysis of salt of weak acid and strong base वाला क्वेश्चन हम देख रहे थे, का कॉन्सेप्ट हम समझ रहे थे। तो एक बार फिर से तो देखते हैं। मान लीजिए आपके पास C H three C O N A है, ठीक है। ये आपका एज्यूम आपने किया है कि ये ब्रेक कर गया C H three C O O minus, ये इसका वीक एसिड वाला पार्ट है और Na plus ये स्ट्रॉन्ग बेस का पार्ट है। आप H और OH माइनस करके चेक कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, अब हमने आपसे कहा कि मान लीजिए, अ, Na plus जो है वो वाटर के साथ रिएक्ट करता है तो वो NaOH बनाएगा और वापस क्योंकि वो स्ट्रॉन्ग बेस है Na plus और OH माइनस में ब्रेक कर जाएगा। तो हम कहेंगे कि Na plus जो हमारा है स्ट्रॉन्ग बेस का जो पार्ट है ये स्पेक्टेटर की तरह बिहेव करेगा। इतनी बात शायद हमने लास्ट क्लास में कर ली थी, है ना। चलिए, तो ये हमने यहाँ पे लिख दिया स्पेक्टेटर। अब हम कहेंगे कि हाइड्रोलिसिस किसका होगा, तो हाइड्रोलिसिस होगा बेटा C H three C O O minus का। This plus H two O gives you C H three C O O H plus O H minus. इसमें दो चीजें आपको देखनी थी कि ये जो C H three C O O minus है ये आपका एसिड का पार्ट है, तो आप इसे लिख सकते हैं यहाँ पे पार्ट ऑफ एसिड। और ये बिहेव किसकी तरह कर रहा है, ये वाटर में मिलके OH माइनस दे रहा है, तो इट बिहेव्स लाइक बेस या एक्ट्स लाइक बेस कर सकते हैं आप, एक्ट्स लाइक बेस। इसके लिए मैंने आपको बताया था एक ट्रिक कि आप इक्विलिब्रियम कांस्टेंट जो है उसको सीधे लिख सकते हैं के डब्ल्यू बाय जो आपका बन रहा है, क्या बन रहा है, acid C H three O H, तो के डब्ल्यू बाय के ए, के ए किसका, एसिटिक एसिड का। फाइन, इसे आप हाँ हाइड्रोलिसिस कांस्टेंट भी कह सकते हैं, बिल्कुल बिल्कुल आप जो भी नाम रखना चाहें, रिएक्शन कांस्टेंट भी कह सकते हैं, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट भी कह सकते हैं, ठीक। चलिए, अब हमने आपसे कहा कि मान लीजिए मेरे पास इनिशियल कंसंट्रेशन सी था, इसमें से कुछ कंसंट्रेशन एक्स कम हो गया क्योंकि ये आयनाइज हो गया, इसने आपको X C S three C O H दिया और एक्स ओ एच माइनस दिया। बात समझ में आ रही है कुछ?
तो c माइनस एक्स से आपको x और x मिले। थोड़ा सा मैंने चेंज कर दिया, पिछले बार मैंने आपको c वन माइनस एच वाले टर्म्स में कराया था। देखिए यही दिखाना चाह रहा हूं कि फर्क नहीं पड़ता, आपको बस कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। आपने का आंसर एक एग्जैक्टली एक आएगा, के डब्ल्यू बाई के ए, ये मेरे पास के हो गया इस इक्वेशन का, बिल्कुल। इसको मैं क्या लिखूंगा, x square by C minus x लिख सकता हूं। अब आपने कहा x is very small with respect to C, ये हम चेक कर लेंगे, हमें के की वैल्यू दी होगी, कंसेंट्रेशन दिया होगा, तो ये हम चेक कर लेंगे। और अगर ऐसा है, if x is very small with respect to c, तो मैं यहां से कह सकता हूं x is equal to, या x पूरा लिख लेते हैं, चलिए x square by c is equal to K W by K A लिख सकता हूं। यहां से बेटा मेरी x की वैल्यू आ जाएगी, x की वैल्यू आ जाएगी c K W by K A under root. देखिए क्या लास्ट टाइम जो हमने h और कंसेंट्रेशन ऑफ OH माइनस निकाला था वो यही आया था। हाँ, आप में से कोई चाहे सर डिग्री ऑफ हाइड्रोलिसिस क्या होगी, H क्या होता है, X बाय C, तो आप यहीं से लिख सकते हैं under root K W by C K A लिख सकते हैं, चेक कर लो। तो आप कहीं से भी नाक पकड़िए, नाक अपनी जगह रही, तो कोई भी मेथड यूज कीजिए आप, आंसर एक ही आना है आपका, ठीक है। चलिए अब देखिए यहां पर ये जो कंसंट्रेशन ऑफ OH माइनस है ये हमें मिल जाएगा। इधर हमने H लिया था, प्रीवियस केस में लेंगे तो CH आया होगा, बात एक ही है। कंसंट्रेशन ऑफ OH माइनस हमारा कितना है, X, X की वैल्यू रख देते हैं under root K W by C K A लिख सकता हूं। अच्छा अब जरा देखिएगा, अगर मैं log ऑफ OH माइनस, अगर आपको याद हो, ये हम पहले बात कर चुके हैं, POH था, इसे हमने कहा था POH, that is minus log of concentration of OH। तो इसे मैं क्या लिखूंगा, minus log concentration of OH that is K W by C K A to the power half, ऐसे लिख सकता हूं। बहुत बढ़िया। अब देखिए POH मेरा कितना आ गया, माइनस, ओके हाफ बाहर ले लूं, log K W minus half log C minus half log K A, okay ये दोनों प्लस हो जाएंगे, जरा चेक कीजिए।
चेक कीजिए बेटा, आया? वेरी गुड वेरी गुड। अब यहाँ से आप सीधे सीधे पीओएच को लिख सकते हैं। लॉग के डब्ल्यू क्या था याद है? लॉग के डब्ल्यू, अच्छा माइनस लॉग के डब्ल्यू, इसे हमने कहा था पी के डब्ल्यू, तो half P K W plus half log C, check कीजिए। हम्म, माइनस हाफ पी के, कुछ ऐसा आ रहा है क्या? एक चीज देखिएगा, हमने शायद गड़बड़ लिख दी यहाँ पर, सी बेटा ये ऊपर था, एक्स की वैल्यू हमने सी के डब्ल्यू बाई के आई है और हमने ये थोड़ा सा गड़बड़ कर दिया, तो एक प्लस का साइन मेरे ख्याल से गड़बड़ा गया। हाँ चेक कीजिए, ये सी इधर ना हो के ऊपर आएगा, तो ये ठीक है, ठीक है, ठीक है, यहाँ पे मेरा माइनस आना चाहिए, ये आ रहा होगा बिल्कुल। अब ठीक है, अब ठीक है, ओके। अब जनरली आपसे क्वेश्चन में पीएच पूछा जाएगा, तो आपको पता है पीएच, हाँ पीएच कितना होता है? पीएच नहीं पता? P K W minus P O H, directly आप, अ, 14 भी कर सकते हैं अगर आपको टेम्परेचर दिया हुआ है। हाँ, P H plus P O H is equal to P K W था। नहीं नहीं, लॉग एच प्लस तो कंसेंट्रेशन वो तो ठीक है आपका, minus log concentration of H plus, but कई बार ऐसा होगा ना कि आपको एच प्लस नहीं दिख रहा होगा, कंसेंट्रेशन ऑफ एच प्लस नहीं, यहाँ जैसे आपको कंसेंट्रेशन ऑफ ओ एच माइनस दिखेगा, तो आप पहले कंसेंट्रेशन ऑफ ओ एच माइनस से पी ओ एच निकालेंगे, फिर 14 में से उसको माइनस कर देंगे अगर आपको टेम्परेचर 25 डिग्री सी दिया हुआ है। ठीक है, ओके। तो पी के एक्चुअल फॉर्मूला क्या है? P K W minus P O H. वो बात अलग है, आपके क्वेश्चन जो होंगे वो 25 डिग्री पे होंगे तो आप उसे ट्वेंटी, ओ, सॉरी, 14 माइनस पी ओ एच लिख देंगे। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे मैं आपको इसको ना एक सिंपल सा फॉर्मूले में कन्वर्ट कर देता हूँ। देखिए, हाँ, यहाँ पे बेटा P H is equal to ये आपका हो गया P K W, P O H आपने निकाल लिया, minus half P K W, okay, minus half log C minus half P K A. तो देखो कितना आसान सा फॉर्मूला, ये फॉर्मूला याद करने में आसान रहता है, इसलिए मैं पीएच का फॉर्मूला ऐसे निकाल रहा हूं। ये आपका आ जाएगा बेटा हाफ P K W plus P K A plus log C, ये याद रख लेना। ये किसके लिए था? जब आपका H very less या X very less with respect to C, ऐसे भी कह सकते हैं आप, समझ में आ गया। और दूसरा आपने ये लिखा है वीक एसिड स्ट्रॉन्ग बेस के हाइड्रोलिसिस के लिए। हाइड्रोलिसिस किसका हो रहा है? वीक एसिड वाले पार्ट का। तो half of P K W plus P K plus log C. अब ध्यान रखिएगा एनसीईआरटी में केवल एक फॉर्मूला आपको दिया गया है और वो फॉर्मूला किसके लिए दिया गया है? वीक एसिड वीक एक बेस वाले के लिए। आप देखेंगे आपको एनसीईआरटी में एक पेज में पूरा हाइड्रोलिसिस उन्होंने खत्म किया हुआ है। मैं उसको सारी चीजें एक्सप्लेन कर रहा हूं आपको। हाँ बिल्कुल इसको नोट कीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट सेटिंग डालिएगा, hydrolysis of salt of strong acid and weak base. जैसे हम एक एग्जांपल लें, मान ले मैंने NH4Cl ले लिया, ठीक है। अब इसमें NH4 plus ये जो है बेस का पार्ट है, ये बेस आपका वीक बेस है, और HCl का पार्ट Cl आ गया, तो ये आपका स्ट्रॉन्ग एसिड है। ये आपको NH4 plus plus Cl minus देगा, ठीक है। हाइड्रोलिसिस किसका होगा फाइनली? NH4 plus का, because अगर Cl minus H plus के साथ मिलके HCl बना भी देगा तो वो स्ट्रॉन्ग एसिड है, वो वापस 100% आयनाइज हो जाएगा, ठीक। तो hydrolysis, hydrolysis of NH4 plus, ध्यान रखिएगा वीक पार्ट का ही हाइड्रोलिसिस होगा। अब NH4 plus का हाइड्रोलिसिस आपने कराया, H2O में इसे डाला तो क्या होगा? ये आपको NH4OH plus H plus दे देगा बेटा। बहुत ध्यान से समझिएगा, ये NH4 plus किसका पार्ट है? This is part of base, part of base. Water पे डालने में आपको दे क्या रहा है? H plus. तो आप कहेंगे एक्ट्स लाइक एसिड। बेस के पार्ट ने एसिड की तरह बिहेव किया, वाटर में डालने पे H plus आपको दिया। K कितना आएगा? K जल्दी बताओ। K W by K B, और K B किसका? जो बन रहा है NH4OH बन रहा है, तो ये आपका बेस है। कुछ बात समझ में आई? ये तरीका है, इस मेथड को आप फॉलो करेंगे कभी गलती हो ही नहीं सकती।
अब बेटा आपको मान लीजिए आपके पास इसका इनिशियल कंसंट्रेशन था C N H four plus का, ठीक है, एन एच फोर प्लस का कंसंट्रेशन आपको सी दिया हुआ है और आपने इसमें से कहा कि लेट से एक्स पार्ट जो है इसका वो आयनाइज हो गया, इसने एक्स दिया, हाइड्रोलिसिस हो गया ना, ओके, इस एक्स बना, ये बात समझ में आई, ठीक। तो अब यहाँ से के की वैल्यू देखिए, के की वैल्यू क्या आएगी, K W by K B is equal to X square by C minus X, बिल्कुल पिछले तरह से। Okay, if X is much much less than C, इसके लिए कंडीशन हमें पता है ना, हाँ यस, के बाय, अब पूरा के ध्यान रखना, के डब्ल्यू बाय के बी के है इस समय, हाँ हाइड्रोलिसिस का के लेना पड़ेगा, दिस डिवाइडेड बाय सी, जो भी कंसेंट्रेशन आपको दिया होगा, जब आप वो देखेंगे तो आप चेक कर लेंगे कि भाई ये हमारा किसके बराबर है, 64 into ten to the power minus four से कम होना चाहिए, बिल्कुल बिल्कुल। अब इस केस में आप कहेंगे ये एक्स जीरो हो गया, यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या आ गई बेटा, सी के डब्ल्यू बाई के बी का अंडर रूट, बिल्कुल पिछले वाली इक्वेशन जैसे थी। ओके, यहाँ पे एक्स क्या है, वहाँ पे OH माइनस का कंसंट्रेशन था, यहाँ पे H प्लस का है, सो कंसंट्रेशन ऑफ H प्लस निकाल सकते हैं, कंसंट्रेशन ऑफ H प्लस आपका आ गया अंडर रूट सी के डब्ल्यू बाई के बी। अब के ए नहीं आया, हम्म, ओके, तो पीएच निकाल लें सीधे, पीएच क्या आएगा, यहाँ से तो सीधे आ जाएगा minus log of concentration of H plus. देखें जरा क्या आ रहा है, minus log okay C K W by K B to the power half. Okay, तो P H is equal to half of, अब मैं सीधे इसे लिख दे रहा हूं, P K W minus P K B minus log C. Okay, हाँ, और पी ओ एच क्या हो जाएगा, half of P K W plus P K B plus log C.
तो याद रखिएगा, जब आपके पास वीक बेस है तो पीओएच निकालेंगे। फॉर्मूला ये वाला याद रखना आसान होता है बेटा, आप चाहें तो आप डायरेक्टली इसको याद रख लें, बट पहले पीओएच निकालिए फिर पीएच निकालिएगा, या फिर फॉर्मूले की तरह जैसे मैंने किया तो ये वाला फॉर्मूला आपका अपने आप आ जाएगा। बट क्वेश्चन में होगा क्या, आपको दिया होगा 25 डिग्री सी, ठीक है, पी के ए की वैल्यू दी होगी, पी के बी की वैल्यू दी होगी, इस तरह से होगा। और हो सकता है आपको कंसेंट्रेशन सी भी दिया हो, पूछेगा पीएच बता दो सॉल्यूशन का, इस तरह के क्वेश्चंस मिलेंगे। तो जब आपको सारी चीजें दी हुई हैं तो फॉर्मूला अगर आपको याद है, इसमें फॉर्मूला ही तो रखना है आपने, रख दीजिए, ठीक है। तो जब भी आपको वीक बेस के लिए केबी दिया हो तो फॉर्मूला ये वाला यूज कीजिए, और वीक एसिड के लिए के दिया हो तो पहले वाला, वहाँ पे पीएच निकलेगा, ध्यान रखना। पीएच इज इक्वल टू, दोनों फॉर्मूले बिल्कुल एक से हैं, बस के और केबी का डिफरेंस है, चेक करो, के ए और केबी का डिफरेंस है बेटा, यस। और अगर कोई आपसे इसी क्वेश्चन में पूछ ले कि डिग्री ऑफ हाइड्रोलिसिस, तो आप क्या कहेंगे, H is equal to X by C, ये आपकी डिग्री ऑफ हाइड्रोलिसिस आ जाएगी। बहुत आसान से क्वेश्चन मिलते हैं, कई बार बच्चों को समझ ही नहीं आते कि क्वेश्चन पूछ क्या रहा है, इसलिए मुश्किल होती है। थर्ड लिखिएगा, थर्ड केस लिखिएगा। हाँ, थर्ड हमने देखा था hydrolysis of salt of strong acid and strong base. लिखिए hydrolysis of salt of strong acid and strong base. हाँ जी, अब बहुत ध्यान से समझना, एक एग्जांपल से ही समझा रहा हूँ। मान लीजिए मैंने NaCl ले लिया, NaCl लिया तो ये NaCl water पे डालने पे Na plus plus Cl minus मुझे देगा, ठीक है। और मजेदार बात क्या है, ये दोनों ही स्पेक्टेटर हैं, ये दोनों ही स्पेक्टेटर आयंस हैं। चेक करा के देख लो, Na plus को रिएक्ट कराओ OH माइनस के साथ, NaOH बनेगा, NaOH strong base है, वापस ब्रेक कर जाएगा, फिर से आपको Na plus और OH माइनस दे देगा। Cl minus को H plus के साथ रिएक्ट कराओ, HCl बनेगा, HCl strong acid है, वापस आपको H plus और Cl minus दे देगा। तो फर्दर कोई रिएक्शन नहीं होगी, आप कह सकते हैं नो हाइड्रोलिसिस, नो हाइड्रोलिसिस। समझ में आ गया? ये यहीं पे रुक जाएगा, और यहीं पे रुक गया तो पीएच आपका कितना हो गया बेटा, 7। इसलिए आपका स्ट्रॉन्ग बेस और स्ट्रॉन्ग एसिड, प्लीज ध्यान रखना ये 25 डिग्री सी पे है, हाँ ये 25 डिग्री सी पे आएगा।
बिल्कुल, तो आप इसे चाहें तो ऐसे करके स्टेटमेंट भी मिलेगा। इस पे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बड़े सिंपल सिंपल से बनते हैं। कुछ स्टेटमेंट दे देंगे, कहेंगे which one is correct, pH of salt of strong acid and strong base is equal to pH of water, same temperature पे। ध्यान रखिएगा सेवन कब होगा, जब 25 डिग्री सी है, या आपको टेम्परेचर मेंशन नहीं किया गया, कोई और टेम्परेचर दे दिया तो पीएच फिर चेंज हो जाता है। ओके, यहाँ पे चाहें तो लिख लीजिए which depends only on temperature, which depends only on temperature. अब मजेदार बात देखिए, पहले वाले जो दोनों केस थे, चाहे वो वीक एसिड वाला रहा हो या वीक बेस वाला रहा हो, वो कंसेंट्रेशन डिपेंडेंट था पीएच। हाँ, यहाँ पे कंसेंट्रेशन का कोई चक्कर ही नहीं है, वैसे भी पीएच फिक्स है, यहाँ कांस्टेंट रहेगा, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो अब आ रहा है, फोर्थ लिखिएगा, hydrolysis of, hydrolysis of salt of, इसका फॉर्मूला जो है आपको एनसीईआरटी में मिलेगा, weak acid and weak base, weak acid weak base, इसको आपने अगर वाटर में डाला, इसकी हाइड्रोलिसिस होगी तो आपका पीएच कैसे कैलकुलेट होगा, ठीक है। तो एग्जांपल लेते हैं C H three C O O और साथ में एन एच फोर, ये आपको देगा ब्रेक होके C H three C O minus plus N H four plus. कुछ बात समझ में आई? चलिए इनिशियली हम मान लेते हैं ये कंसेंट्रेशन सी था, यहाँ पे जीरो था, यहाँ पे जीरो था, फिर ये जीरो हो गया, ये सी और सी सारा का सारा C H three C O N H four plus C H three C O minus और N H four plus ion में ब्रेक कर गया। अब बेटा दोनों आयन की हाइड्रोलिसिस होगी, ये ध्यान रखना, क्योंकि दोनों वीक एसिड और वीक बेस के पार्ट है, ठीक है। तो हाइड्रोलिसिस ऑफ बोथ आयंस, तो पहले लिखते हैं C H three C O minus, जैसे पहले लिखी थी बिल्कुल वही बनेगी, C H three C O minus. अच्छा एक ही साथ लिख दूं, चलो चलो आपने कहा एक ही साथ लिख दो, N H four plus plus H two, आपको खुद ही समझ में आ जाएगा। ये आपको दे देगा C H three C O H plus N H four O H. अलग अलग करके दोनों को ऐड भी कर सकते थे। लिख सकता हूं?
C H three C O minus plus N H four plus give plus H two O gives you C H three C O H plus N H four O H. सबको समझ में आ गया? हाँ भाई, दोनों आयन वाटर में तो रिएक्ट कर गए अपने अपने। अच्छा, अब बनाया क्या? अब बनाया क्या? वीक एसिड वीक बेस, ये क्या करेंगे? ये फर्दर आयनाइज होंगे। कुछ समझ में आ रहा है? हाँ, इसीलिए इनका हाइड्रोलिसिस होता है, ठीक है। अच्छा, अब अगर मैं पूछूं आपसे कि भाई इसका के क्या होगा, बहुत ध्यान से, बहुत ध्यान से, के क्या होगा? देखो अलग अलग समझोगे। C H three C O minus को अगर आपने वाटर के साथ ऐड कराया होता तो ये ओ एच माइनस दे रहा होता, बिल्कुल। तो ये आपका आ जाएगा K W by K A K B. कुछ समझ में आया? K W by K A K B, ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि यहाँ पर एसिड और बेस दोनों हैं और एसिड बेस की तरह बिहेव कर रहा है और बेस एसिड की तरह बिहेव कर रहा है। थोड़ी देर पहले हमने यही इक्वेशंस ली थी बेटा, ठीक है। वेरी गुड, वेरी गुड। अच्छा, अब, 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 अब यहाँ पे हम एज्यूम करते हैं कि हमारे पास ये कितने थे बेटा, दोनों सी थे शायद। देखो C H three C O minus N H four C थे और ये दोनों हमारे पास जीरो जीरो थे इनिशियली, ठीक है, जब हाइड्रोलिसिस शुरू हुई होगी। ओके, अब क्या होगा, अब क्या होगा भाई, ये आपका C one minus H, C one minus H, ये आपका हो जाएगा सी एच, ये आपका हो जाएगा सी एच। आप एक्स भी लिख सकते हो, ठीक है। हाँ, अब ये सी एच जो है ये फर्दर एसिटिक एसिड का के ए और यहाँ पे के बी, ये आगे किसमें ब्रेक होंगे, C H three C O O minus और ये आपका एन एच फोर प्लस, इस तरह से ये फर्दर आपके आयनाइज होंगे। समझ में आ गया? जब ये आयनाइज होंगे तो आपको एच प्लस और ओ एच माइनस मिलेगा। अब ध्यान रखना, अगर मैं आपसे कहूँ if K A is greater than K B, अगर के ए के बी से ज्यादा होगा, इसका मतलब क्या हुआ, concentration of H plus is greater than concentration of O H minus. Hydrolysis का मतलब तो यही है ना, वाटर में डाल के या तो H plus देगा या ओ एच माइनस देगा। तो आपने कहा अगर के ए के बी से ज्यादा है तो H plus ज्यादा आएगा। ओके, ये किसकी तरह बिहेव करेगा, एसिडिक की तरह।
If Ka less than Kb, concentration of H plus is less than OH minus, ये बिहेव करेगा बेसिक की तरह। बिल्कुल बेसिक सा कॉन्सेप्ट है, इसमें कुछ एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं है, ये सब बातें हम पहले कर चुके हैं। K is equal to K B होगा तो क्या होगा? जो फाइनल हाइड्रोलिसिस हो रहा है उस समय H plus और OH माइनस का कंसेंट्रेशन दोनों का बराबर हो जाएगा, दोनों एक दूसरे को क्या करेंगे, कैंसिल कर देंगे, न्यूट्रल हो जाएगा। ठीक है, हाँ। अब इसमें गलती क्या होती है, क्वेश्चन में आपको कई बार के दिया होता है, कई बार पी के दिया होता है। पी के ए ध्यान है क्या था? माइनस लॉग ऑफ के ए, ऐसे था। ठीक, तो यहाँ पे बेटा ध्यान रखना, if Ka more then P K A less, minus log of something है। ठीक है, तो ये ध्यान रखना कि आपको के दिया हुआ है या पी के दिया हुआ है, इसमें सबसे ज्यादा गलती होती है। कि आप चाहो तो यहीं पे मैं आपको ये भी लिखा दूँ, इसी में आप लिख दो if P K A less than P K B, if P K A, sign पलट जाते हैं बेटा पी के ए पी के बी में, क्योंकि आप माइनस लॉग ले रहे हो ना, और यहाँ पे तो सेम रहना है। हाँ, होता क्या है, आप के के भी याद रखते हो, क्वेश्चन में पी के दिया होता है, आप सीधे देख के कहते हो अच्छा sir P K greater than P K B acidic होगा। नहीं भाई, हाँ, के ए के बी का रेशियो है या पी के ए पी के बी है, ये ध्यान रखना, दोनों रिवर्स उल्टे हैं बिहेवियर उनका। अब बेटा पिछले वाले केस में मान लीजिए हमने कंसेंट्रेशन ऑफ एच प्लस हमें निकालना है, ठीक है, यही जो हम अभी कर रहे थे। तो देखिए कंसेंट्रेशन ऑफ एच प्लस कहाँ से आएगा, C H three C O H, ये आपको पता है, ये आपको के गिवन है, ये आपको देगा C H three C O O minus plus H plus, यही तो इक्वेशन बनेगी। ठीक है, जब वो हाइड्रोलिसिस आप करा रहे हैं तो C H three C O H, बिल्कुल। अब आपने कहा सर के ए की वैल्यू आ गई concentration of C H three C O O minus concentration of H plus divided by concentration of C H three C O H. इसमें किसी को कोई डाउट नहीं होगा। ठीक है, यहाँ से आप कंसेंट्रेशन ऑफ एच प्लस लिख सकते हैं K A concentration of C H three C O H over concentration of C H three C O O minus.
ठीक, ये मैथमेटिकल पार्ट हो गया। आप खाली फाइनल जो रिजल्ट आए उससे भी काम चला सकते हैं। अच्छा, एक इक्वेशन हमने पहले लिखी थी, मेरे पास ऊपर से करके फायदा नहीं है तो आप अपने पास देख लीजिए, आपके पास ऊपर लिखी होगी ये वाली इक्वेशन, मैं जस्ट आपको दिखा दूँ। आ, जब हमने पूरे साल्ट का, इसका हमने के क्या कैलकुलेट किया था, के डब्ल्यू बाई के ए के बी, याद है? ओके, और ये हमारा आ गया था C H three C O H और एन एच फोर ओ एच। अब बहुत ध्यान से समझना, यहाँ पे अगर आपको याद हो हमने वैल्यू लिखी थी C one minus H, C one minus H, यहाँ पे हमने लिखा था सी एच सी एच, यही तो हमारा कंसेंट्रेशन था। इससे हम एक इक्वेशन और बना रहे हैं अपनी, K W by K A K B that is equal to C H by C one minus H O O O O O one minus H whole square. देखो क्या ये आ रहा है, ये आपका आ गया होगा H by one minus H का whole square, C square C square cancel हो गया, ठीक है। हम्म, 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 हम्म। या और आप चाहो तो, अ, एक और, एक और चीज मैं लिख सकता हूं इसको यहीं पे देखो, एक तो ये चीज आ गई, हाँ एक और तरह से हम इसे लिख सकते हैं, देखो कैसे लिखेंगे, K W by K A K B is equal to concentration of C H three C O O H whole square by concentration of C H three C O O minus whole square. हाँ, ये लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता हूं, ये, ये अगर समझ में आया तो बस सब कुछ समझ में आ जाएगा। देखिए, देखिए ये और ये कंसेंट्रेशन इक्वल है, C H three C O O H का कंसेंट्रेशन N H four O H concentration के बराबर है, है ना, तो मैं उसको रिप्लेस कर सकता हूं, दोनों सी एच को मैं यही लिख सकता हूं, तो मेरा स्क्वायर आ गया। हाँ, अब ऐसा मैंने क्यों किया, क्योंकि मुझे देखिए ऊपर इक्वेशन में H plus निकालने के लिए क्या चाहिए, ये चीज, ठीक। तो यहां से मैंने आपसे कहा कि भाई concentration of C H three C O H by concentration of C H three C O O minus, इसकी वैल्यू जो आएगी वो आ जाएगी under root K W by K A K B.
ये सिंपल तरीका है इनको कैलकुलेट करने का। अब ये दिया नहीं है एनसीईआरटी में, उन्होंने सीधे सीधे इसका जो फॉर्मूला निकल के आया वो लिख दिया है। मैंने आपको बता दिया, बहुत ज्यादा टाइम लगता नहीं, आसान सा इस पकड़ में आ जाता है। तो अब जरा हम कंसेंट्रेशन ऑफ H plus निकाल लेते हैं, ठीक है। तो ये मेरा हो जाएगा K A multiplied by K W by K A K B. आया? चेक करो, अगर सबका ये आ गया तो फिर आगे बढ़ते हैं। हाँ, यहाँ से हम कह सकते हैं concentration of H plus is equal to under root, बस ये याद रखना आपने। ये कब था? जब मेरे पास वीक एसिड और वीक बेस है। और मजेदार बात क्या है, no concentration term is there, C कहीं है ही नहीं, सी कैंसिल हो चुका है, नो कंसेंट्रेशन, बाकी सब में कंसेंट्रेशन आ रहा था स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस को छोड़ के। No concentration term is there, ये समझ में आया कि नहीं आया? इंडिपेंडेंट ऑफ कंसेंट्रेशन, यानी H plus जो है आपका वो किस पे डिपेंड करेगा? के ए, के डब्ल्यू और के बी पे, ठीक। तो आप इस पे मिलते हैं question, pH of above salt, लिख लीजिए simply, pH of above, above salt is independent of, is independent of concentration, ठीक है जी। और सिंपली जब आप यहाँ पे पीएच निकालेंगे तो ये आपका आ जाएगा half K W, okay P K W कर लो, लॉग वॉग नहीं ले रहा हूं अब, plus half P K A minus P K B, ठीक है। ये आपका इंपॉर्टेंट, ये फॉर्मूला बेटा आपको एनसीईआरटी में दिया, और एनसीईआरटी में भी कैसे दिया हुआ है वो भी बता दूं। एनसीईआरटी में ये लिखा हुआ है seven, half of P K W, P K W को फोर्टीन लिया उन्होंने, seven plus half P K A minus P K B, ये लिखा हुआ है पीएच का फॉर्मूला। बट प्लीज ध्यान रखिएगा ये कब है, ओनली एट 25 डिग्री सी, ठीक। बट ये फॉर्मूला बाकी जगह अप्लाई नहीं होगा, बाकी जगह के लिए मैंने आपको फॉर्मूला बता दिया, वो कंसंट्रेशन डिपेंडेंट होता है। तो आपको क्या करना है, वो चार फॉर्मूले जो हमने देखे ना, चार क्या, एक तो पी एच सेवन आ गया था उसको याद कर लीजिए, बाकी तीन फॉर्मूले याद कर लीजिए। अगर आपको तीन फॉर्मूले याद हैं तो फिर आप सारी चीजें बड़ी इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं, आपका कोई भी न्यूमेरिकल है वो सॉल्व हो जाएगा। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
ठीक है, जल्दी से एक बार सारे समरी लिख दें जो आज हमने किया। हाँ, फर्स्ट हमने किया था वीक एसिड स्ट्रॉन्ग बेस, इस पे हमने पीएच कैलकुलेट किया था। पीएच कितना आया था बेटा? Half P K W plus P K A plus log C, अगर आपको याद हो। ठीक है, ये आ-, याद करने का आसान तरीका। सेकंड हमने देखा था एसिड की जगह हमने बेस कर दिया था और बेस की जगह हमने एसिड कर दिया था, स्ट्रॉन्ग एसिड वीक बेस, यही था। तो भाई जब बेस आ गया तो सारी चीजें उसी के अकॉर्डिंग चेंज हो जाएँगी। तो अब पीएच की जगह हम क्या निकालेंगे? पीओएच, ये क्या आ जाएगा? हाफ पी के डब्ल्यू, ये तो सेम रहेगा, के ए की जगह पी के बी आ जाएगा और प्लस लॉग सी। क्या यही आया? चेक करो, फॉर्मूले पीछे देखते भी रहना, लॉग सी, ओके। थर्ड जो था वो था, sorry, strong acid strong base, strong acid strong base, strong acid strong base में जब आप पीएच कैलकुलेट करेंगे या पीओएच जो भी आप कहेंगे वो सेवन आना चाहिए आपका एट 25 डिग्री सी। क्लियर हो गया। और लास्ट वाला जो था, तो एक्चुअल में आपका डेरिवेशन कहीं नहीं आएगा, आपको ये फॉर्मूले याद हो गए तो बहुत आसान है। लेकिन मैंने आपको सिर्फ इसलिए किया कि आपको एक कॉन्फिडेंस मिलता है कि हाँ मुझे तो मेथड भी आता है और कहीं इधर उधर कभी भूल गए फॉर्मूला तो आप फटाफट कैलकुलेट करके उसकी वैल्यू लिख सकते हैं। तो pH is equal to half, ये क्या आया था बेटा, P K W plus P K A minus P K B. Okay, ये जनरल फॉर्मूला है और एनसीईआरटी वाला भी मैंने आपको लिखा दिया। तो एक एग्जांपल देख रहे हैं, find degree of hydrolysis and pH in point one M N A X और के एच एक्स आपको गिवन है ten to the power minus five. अब यहाँ से आपको खुद अंदाज लगाना होगा, जैसे ही आपको ये के दे दिया गया बेटा, that means आपका जो एसिड है वो वीक एसिड है। क्लियर? और वीक एसिड अगर है तो फिर हाइड्रोलिसिस किसकी होगी?
Hydrolysis इसी एसिड के पार्ट की होगी, हाइड्रोलिसिस होगी एक्स माइनस की। ये मैं आपको थोड़ी देर पहले जैसे C S three C O H minus वाले में कराया था, तो वहां पे मैंने आपको क्या दिया था, C S three C O O N A दिया था, याद आया? तो ये आपको ध्यान रखना है, क्वेश्चन आपको इस फॉर्म में मिलेगा। कई बार होता यह है कि हम कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं, लेकिन जब क्वेश्चन आता है तो हमें समझ नहीं आता कि अब इसको कैसे डील करें, क्योंकि वहां इक्वेशन वगैरह कुछ नहीं दी। तो अब आपको इक्वेशन बनानी है, आप कहेंगे sir X minus H two O जब इसके हाइड्रोलिसिस कराएंगे तो ये हमें देगा H X plus O H minus. फिर से ध्यान दीजिए, X minus part of acid, part of acid water पे डालने पे ओ एच माइनस दे रहा है, एक्स एज बेस, बन कौन रहा है, H S, H X acid बन रहा है, फाइन। तो आपका जो के आएगा इस इक्वेशन के लिए वो कितना आएगा जल्दी बताइए, के डब्ल्यू बाय के ए, किसका, एच एक्स का, जो एसिड बन रहा है उसका के। क्लियर, बस इतना ध्यान रखना है। अब आपको इनिशियल कंसंट्रेशन दिया था 0.1 एच एक्स और ओ एच माइनस आपके पास 0 0 थे। आपने कहा सर 0.1 माइनस एक्स एक्स एक्स, ये आपने इक्वेशन लिखी इक्विलिब्रियम की। आपने कहा सर के डब्ल्यू बाय के ए की value x square by 0.1 minus x. अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा पूरा पूरा सॉल्व कीजिए, सीधे फॉर्मूला याद है तो अच्छी बात है। अब आपने कहा यहां पे क्या हो जाएगा, के डब्ल्यू आपको गिवन है बेटा x square by 0.1 minus x, ये आपको दिया हुआ है ten to the power minus fourteen, ये आपको दिया हुआ है ten to the power minus five दिया हुआ है ना। के डब्ल्यू तो ten to the power minus fourteen पता ही है ना सबको, ओके। तो ये आपका आ गया ten to the power minus nine, ठीक है, ten to the power minus nine आपका के है। अब के बाई सी चेक करो, के by C ten to the power minus nine divided by zero point one, ten to the power minus eight, sixty four into ten to the power minus four से कम है। बिल्कुल आप इस पे क्या कर सकते हैं, एक्स को नेग्लेक्ट कर सकते हैं। समझ में आया, एक्स को नेग्लेक्ट कर सकते हैं। मैं कर रहा हूं एक्स को नेग्लेक्ट, ये मैंने जीरो कर दिया, यहां से मेरी एक्स स्क्वायर की वैल्यू आ गई ten to the power minus nine into zero point one, इसका मतलब होता है ten to the power minus ten, X मेरा आ गया ten to the power minus five. कुछ बात समझ में आई?
अच्छा, x से मुझे क्या मिला? कंसंट्रेशन ऑफ OH माइनस मिला, ये मेरा हो गया ten to the power minus five. Check कर लो। तो क्या आप मुझे पीओएच बता सकते हैं? पीओएच आपका आ गया फाइव। जैसे ही पीओएच फाइव आया, आपने कहा पीएच पूछेगा, पीओएच नहीं पूछ तो कुछ भी सकता है क्वेश्चन है, बट पीएच पूछेगा इस पे। तो पीएच फाइव मत लिखना, पीएच नाइन है। POH plus pH is equal to fourteen at twenty five degree C है, जब टेम्परेचर मेंशन ना किया हो, यहाँ कहीं मेंशन नहीं किया क्या टेम्परेचर है, बिल्कुल। तो अब दूसरी चीज जो इसमें पूछ सकता है वो पूछ सकता है degree of hydrolysis, degree of hydrolysis इसको कैसे करेंगे? डिग्री ऑफ हाइड्रोलिसिस ये आपको पता है भाई, एक्स बाई सी, एच इसे आप कहते थे। तो एक्स कितना आ गया? Ten to the power minus five divided by zero point one, तो ये आपका ten to the power minus four H की वैल्यू ये आई। कुछ बात समझ में आई? बिल्कुल, ये आपको बेसिक, वीक बेस के लिए भी दिया जा सकता है। एग्जाम्पल है बेटा, find pH of following solution, 300 ml of 0.2 m HA acid है is mixed with 200 ml of 0.3 m NaOH, K is 10 to the power minus five, ये आपको गिवन है, ठीक। अब बेटा आपने एसिड और बेस को मिक्स किया तो आपके पास क्या बनेगा? इक्वेशन लिखिए, इक्वेशन लिखिए, HA plus NaOH, जब आप इसे मिक्स करेंगे तो ये आपको देगा Na plus H2O। कुछ समझ में आया? तो आप यहाँ देख रहे हैं ये आपके पास सॉल्ट हो गया। ये सॉल्ट कैसा है? जिसमें आपके पास स्ट्रॉन्ग बेस है और वीक एसिड है। अब वीक एसिड कैसे पता चला? क्योंकि के दिया हुआ है। अरे पिछले वाला क्वेश्चन बन गया कि नहीं बन गया? पिछले वाले क्वेश्चन में क्या किया था? Point one M N A X दिया हुआ था। अब यहाँ पर मोलैरिटी नहीं दी हुई है, मोलैरिटी आपको निकालनी, जरा उसको देखें। ये मोल कॉन्सेप्ट की चीज है। मिली मोल्स देखो, मिली मोल्स 300 इंटू जीरो पॉइंट टू, ये आपके 60 मिली मोल्स आ गए। चेक करो जरा, 60 आए, ओके, 300.2 गया, 30 इंटू टू, यस, 60 मिली मोल्स आ गए। और NaOH के कितने हैं? 200 इंटू जीरो पॉइंट थ्री, ये भी 60 है। इसका मतलब न्यूट्रलाइज हो गया, कंप्लीट न्यूट्रलाइजेशन है। और कंप्लीट न्यूट्रलाइजेशन है तो आपके पास जो सॉल्ट और वाटर बना, तो सॉल्ट कितना होगा उसमें? 60 मिलीमोल्स।
ओके, हाँ, अब जरा ये देखो टोटल वॉल्यूम क्या हो गया, वाटर कितना हो गया, 300 और 200, 500 एम एल सॉल्यूशन है आपके पास। कुछ बात समझ में आई? तो अब आप मोलैरिटी निकालिए, मोलैरिटी आपकी आ गई 60 डिवाइडेड बाय 500। ये अगर समझ में आया तभी आगे बढ़ेंगे बेटा। M one V one is equal to millimoles, मैंने आपको कहा था जहां पे वी आपका मिलीलीटर में था, याद आया, एम एल में था। Yes, millimoles is equal to molarity multiplied by volume in millilitres. तो मोल कॉन्सेप्ट तो हर जगह आएगा। तो इसको आप सॉल्व करेंगे तो ये आपका one point zero point one two आ जाएगा, 0.12 मोलर। अब क्वेश्चन क्या बना आपके पास, 0.12 molar Na A is mixed with water. बस पहले वाला क्वेश्चन बन गया है ना। चलो देख लेते हैं, सॉल्व कर लेते हैं, सॉल्व कर लेते हैं। पीएच निकालना, मान लीजिए पीएच निकालने के लिए कहा गया, आपने कहा A minus N A plus तो स्पेक्टेटर हो गया, A minus plus H two O, इसने आपको क्या दिया, H A plus O H minus, ठीक। फिर आपने कहा सर ओरिजिनल कंसेंट्रेशन 0.12 था, इसमें से एक्स का हाइड्रोलिसिस हुआ, यहाँ पे आपका एक्स मिला, ये भी एक्स मिला। के डब्ल्यू, ओके रिवर्सिबल लिख दीजिएगा, के डब्ल्यू बाय के ए लिख दूं, ये प्रैक्टिस हो जानी चाहिए बेटा कि कैसे लिखना है। फिर से एक बार बता दूं, फिर से बता दूं, एसिड का पार्ट ओ एच माइनस दे रहा है, बेस की तरह बिहेव कर रहा है तो बाय के, एसिड का पार्ट एसिड की तरह बिहेव करेगा तो के, ठीक है, के डब्ल्यू बाय के, हाँ वन बाय के यानी के डब्ल्यू बाय के, बिल्कुल सही, ओके। अब आपने कहा सर के डब्ल्यू बाय के ए आपका हो गया X square by zero point one two minus X, ठीक है। अच्छा जरा चेक करो एक्स को नेग्लेक्ट कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। हम्म, K W ten to the power minus fourteen, K A ten to the power minus five, तो के आपका जो है एक्चुअल में वो ten to the power minus nine आया। इसको पॉइंट वन टू से डिवाइड भी करोगे तभी ये बहुत छोटा रहेगा बेटा, ठीक है। तो एक्स को आप नेग्लेक्ट कर सकते हैं, इस एक्स को मैं नेग्लेक्ट कर रहा हूं। तो सीधे सीधे आपने लिखा X square is equal to zero point one two into K W by K A. K W by K A की वैल्यू अभी अभी हमने निकाली थी zero point one two into ten to the power minus nine. अब थोड़ा सा ना यहाँ पे प्रैक्टिस आपको चाहिए, one point two into ten to the power minus ten. हमेशा पावर को इवन कीजिए जब भी आपका स्क्वायर वाला टर्म हो, अंडर रूट लेने में वो हाफ हो जाए। तो x की वैल्यू आ जाएगी अप्रोक्सीमेटली 1.1 into ten to the power minus five. ये समझ में आया?
बेटा 1.2, 121, 11 का स्क्वायर, तो 1.2 का अंडर रूट करोगे तो 1.1 के बहुत क्लोज आएगा, बिल्कुल आप ऐसे लिख सकते हैं। तो ये आपका x आ गया, ठीक। ये x है क्या? कंसेंट्रेशन ऑफ OH माइनस है, 1.1 into ten to the power minus five. कुछ बात समझ में आ रही? अगर डिग्री ऑफ हाइड्रोलिसिस पूछा हो तो इसको कंसेंट्रेशन से डिवाइड कर देना, आंसर आ जाएगा। यहां से POH अगर मैं निकालूं, OH माइनस कंसेंट्रेशन है तो POH निकलेगा बेटा, ये ध्यान रखना। POH कितना आएगा? माइनस लॉग 1.1 into ten to the power minus five, ये आपका POH आया। इसको आप सॉल्व करेंगे तो ये आपका जाएगा 5 माइनस लॉग 1.1। हम्म, हमने आपसे OH नहीं पूछा था, पीएच पूछा था। पीएच क्या हो जाएगा? 14 माइनस POH, 14 माइनस 5 माइनस लॉग 1.1, तो आपका आंसर आ गया 9 प्लस लॉग 1.1। ये मेरा पीएच आया। अगर लॉग 1.1 की वैल्यू दी हुई है तो ठीक है, नहीं दी हुई तो कोई बात नहीं।